Welcome friends to my YouTube channel PO Guide Tips and Tricks. मैं संजय विश्वास आप सभी का स्वागत करता हूँ इस चैनल पे। आज हम इस वीडियो में देखेंगे dakkarmayogi Portal में जब हम साइन इन करते हैं तो अगर हमारा User ID लॉक हो गया या पासवर्ड हम फॉरगेट कर गया तो उसको हम कैसे रीसेट करें। तो वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिए, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो चलिए हम देखते हैं। तो यहाँ पे हम dakkarmayogi Portal में पोर्टल यहाँ पे ओपन कर लिया है। फिर यहाँ पे साइन इन ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे देखिए नीचे फॉरगेट पासवर्ड लॉक्ड अकाउंट ऐसे ऑप्शन आपको मिलेंगे। तो यहाँ पे इस ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे हमारा पासवर्ड रीसेट करने के लिए। एंड अगर password sorry user ID lock हो गया तो उसको अनलॉक करने, करने के लिए। तो यहाँ पे हमारा जो User ID है, जो हमारा एम्प्लॉय आईडी है, वही यहाँ पे हमारा User ID है, वो यहाँ पे हम डाल के सेंड ओटीपी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो dakkarmayogi Portal पे जो मोबाइल नंबर इस User ID से लिंक्ड है उस मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ जाएंगे। एंड फिर इस ओटीपी को यहाँ पे हम, हम डाल के यहाँ पे हम हमारा पासवर्ड रीसेट भी कर सकते हैं एंड हमारा जो User ID है उसको हम अनलॉक भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम पासवर्ड जो ओटीपी आएंगे ओटीपी को यहाँ पे एंटर करेंगे। फिर पहले हम अनलॉक कैसे करते हैं वो देखते हैं। तो यहाँ पे अनलॉक अकाउंट को सिलेक्ट करके हम सबमिट करेंगे तो यहाँ पे देखिए राइट कॉर्नर पे, अपर राइट कॉर्नर पे मैसेज आ जाएंगे कि वो User ID सक्सेसफुली अनलॉक हो गया है। फिर चलिए देखते हैं हम कैसे हम, अ, पासवर्ड को रीसेट करते हैं। तो यहाँ पे फिर सेम ऑप्शन पे हम जाएंगे, फॉरगेट पासवर्ड लॉक्ड अकाउंट ऑप्शन पे। फिर यहाँ पे हमारा जो User ID है वो हम डालेंगे। फिर, फिर यहाँ पे हम सबमिट सेंड ओटीपी ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो हमारा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे dakkarmayogi Portal पे जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वहाँ पे ओटीपी आ जाएंगे। उस ओटीपी को यहाँ पे हमें एंटर करना है। तो यहाँ पे एंटर करने के बाद यहाँ पे नीचे देखिए दो ऑप्शन है, forget password and unlock account. तो यहाँ पे हम फॉरगेट पासवर्ड कैसे करेंगे वो हम देखेंगे, अनलॉक अकाउंट कैसे करते हैं वो हम देख लिए हैं। एंड फिर फॉरगेट पासवर्ड ऑप्शन को हम यहाँ पे सिलेक्ट करके सबमिट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हम अपर राइट कॉर्नर पे यहाँ पे डिफ़ॉल्ट पासवर्ड रीसेट हो जाएंगे एंड यहाँ पे मैसेज भी आ जाएंगे एंड आपका जो डिफ़ॉल्ट पासवर्ड होंगे वो भी यहाँ पे शो होंगे। तो यहाँ पे default password P T C at the rate one five zero nine all time एक सेम ही रहता है। तो ये पासवर्ड रीसेट करने के बाद फिर हम यहाँ पे लॉगिन कर सकते हैं जो डिफ़ॉल्ट पासवर्ड है। तो यहाँ पे हमारा user ID and default password डाल के यहाँ पे हम लॉगिन करेंगे, यहाँ पे कैप्चा को वैलिडेट करके। तो यहाँ पे फर्स्ट टाइम आपको लॉगिन करने के बाद कंपलसरीली आपका जो डिफ़ॉल्ट पासवर्ड आप रीसेट किए हैं उसको आपको चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम first time login sign in करेंगे तो यहाँ पे देखिए डायरेक्टली पासवर्ड चेंज ऑप्शन पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे हमारा जो न्यू जो करंट पासवर्ड है, जो पासवर्ड हम रीसेट किए हैं वो पासवर्ड यहाँ पे डालेंगे। फिर न्यू पासवर्ड हम डाल के न्यू पासवर्ड डालेंगे एंड कन्फर्म पासवर्ड डालेंगे। डाल के यहाँ पे हम सेव ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेंगे, सेव पे क्लिक करेंगे तो पासवर्ड रीसेट हो जाएंगे, सॉरी चेंज हो जाएंगे। सॉरी यहाँ पे लास्ट थ्री जो पासवर्ड है वो हम नहीं दे सकते, तो यहाँ पे हम दूसरे कोई पासवर्ड डालते डाल देते हैं। तो यहाँ पे हम पासवर्ड डाल के यहाँ पे सेव बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पासवर्ड सक्सेसफुली चेंज हो जाएगा। एंड यहाँ पे देखिए साइन इन भी हो गया एंड इजीली हम इस पोर्टल को आप एक्सेस कर सकते हैं। Thank you friends for watching. अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिए, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले कोई वीडियो में।